Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे इस कार्यक्रम धरती से शिखर में। इस कार्यक्रम में हम आपको दिखाते हैं, मिलवाते हैं नई नई शख्सियतों से, नए नए लोगों से जो अपनी मेहनत और लगन के साथ एक मुकाम हासिल कर चुके हैं और हमारे दर्शकों को नई नई जानकारी उनसे मिलती है, एक मोटिवेशनल मिलता है और एक योजना मिलती है कि हम कैसे अपने जीवन को आगे बढ़ा सकते हैं। तो इसी कड़ी में हम आपसे मिलवाने जा रहे हैं एक ऐसे ही समाज सेवक, लेखक, धावक और विचारक श्री अमरजीत सिंह कलिंगा जी से, जो छिहत्तर साल की उम्र में अपने आप को सिल्वर यंग कहते हैं, युवाओं से ज़्यादा भागदौड़ करते हैं, पैदल चलते हैं, बहुत सारी मेहनत करके और अपनी योजना को कामयाब करते हैं। आज इस उम्र में वो हम युवाओं के लिए बहुत बड़े एक मार्गदर्शक हैं। तो आइए देखते हैं इनके जीवन की एक झलक। कलिंगा जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस कार्यक्रम धरती से शिखर में। और आप जैसे लोगों से हमको भी बहुत प्रेरणा मिलती है, तो हमारे दर्शकों को आप अपने बचपन की कुछ यादें बताइए।
नमस्कार साहब, मैं अमरजीत सिंह की कलिंगा सिल्वर यंग। मेरा जन्म पेशावर में हुआ। उस टाइम हिंदुस्तान और पाकिस्तान कोई अलग देश नहीं थे, एक ही देश था। सन सैंतालीस में बंटवारे के समय वहाँ से हम अपने फादर के साथ शिमला में आके बस गए। वहाँ पे आके उन्होंने अपना बिजनेस सेट किया। बचपन था, एक ही कमरे में हम आठ सदस्य रहते थे और वो टाइम ऐसा कि हर मर्द की हर ज़रूरतें हमारे फादर हमारी पूरी करते थे। बहुत मेहनत की उन्होंने, रेहड़ी भी लगाई। उसके बाद आस्ता आस्ता काम सेट हुआ तो हम भी आगे बढ़ते गए। पढ़ाई भी की, हम मेरी जो पढ़ाई का वो भी शिमला में हुआ। बचपन था तो खेल कूद भी हमने बहुत की है। उस टाइम के हिसाब से जो गेम होती थी वो सब खेली है। हमारे टाइम में कंचे खेले जाते थे, गुल्ली डंडा होता था, पिट्ठू होता था, कोई कबड्डी होती थी और रेड़ा भी चलाया मैंने और स्लेज भी, बर्फ़ में स्लेज भी चलाते थे क्योंकि वहाँ बर्फ़ पड़ती थी सर्दियों में, तो स्लेज भी बहुत चलाई है। और अपना टाइम बचपन हमने बहुत अच्छा निकाला।
और उसके बाद जब उन्नीस सौ बासठ में चाइना के साथ युद्ध हुआ तो थोड़ा से अंदर से कुछ ऐसा पैदा हुआ कि हमें भी देश के लिए कुछ करना है तो मैंने एयरफोर्स ज्वाइन की उन्नीस सौ तिरसठ में।
जी जी। तो एयरफोर्स ज्वाइन करने के पीछे क्या कारण था आपका?
वही था कि उन्नीस सौ बासठ में जब हिंदुस्तान पाकिस्तान चाइना और पाकिस्तान का, हिंदुस्तान का युद्ध हुआ तो उस टाइम जो पोजीशन हमारी थी ना उस टाइम हमारे देश की, उसको देख के ऐसा लगा कि जब तक हमें भी अपने आप को देश के लिए आगे आना चाहिए, हमें भी कुछ करना चाहिए, ऐसी भावनाएं अंदर से पैदा हुई।
युद्ध हुआ।
और मैंने फिर, अब अभी मैं 18 साल का ही हुआ था तो मैंने एयरफोर्स ज्वाइन कर ली और रडार ऑपरेटर एज एयरफोर्स में as a radar operator join किया था मैंने।
जी जी।
और
जी। तो देखिए दोस्तों कि हमारे देश में सिखों का बलिदान किसी से छुपा हुआ नहीं है और आप भी सिख समुदाय से आते हैं और आपने उन्नीस सौ बासठ के युद्ध को देखते हुए एयरफोर्स में जाना स्वीकार किया। अपनी जवानी के दिन आप एयरफोर्स में एज ए मतलब रडार ऑपरेटर के रूप में आपने ज्वाइन की थी। तो सर उस समय तो युद्ध भी हुए थे, उस उन्नीस सौ बासठ के बाद में 1965 और इकहत्तर की लड़ाइयाँ भी हुई थी, तो उसमें आपका क्या रोल था?
हाँ, उस टाइम जो पहला युद्ध हुआ था पाकिस्तान के उन्नीस सौ पैंसठ में, तो मैं उस टाइम जोरहाट में था।
जी। जी।
और जो दूसरा युद्ध हुआ था ये जब बांग्लादेश को अलग किया गया पाकिस्तान से, तो मैं उस टाइम बैरकपुर में था, कलकत्ता में।
जी, इकहत्तर में। जी जी जी।
दोनों युद्ध लड़े हैं मैंने देखे हैं और पूरा हिसाब किताब देखा है कैसे हमने, हमारे मतलब कि फौजियों ने, सेना ने कैसे मेहनत से अपने खून, अपना खून दे के और ये युद्ध जीते हैं हमने।
जी। तो दर्शकों देखो, 1971 में हमारे सैनिकों ने, जाबाज बहादुर सैनिकों ने पाकिस्तान के करीब नब्बे हजार के करीब सैनिकों को घुटनों पर ला दिया था। और उस समय के जीते जागते उदाहरण आपके सामने है AMARJEET SINGH KALINGA जी, जो उस समय एयरफोर्स में रडार ऑपरेटर थे। तो उस समय का सर कुछ वाकया हमें बताएं कि कैसे उन्होंने सरेंडर किया था, हमारे दर्शकों को बताएं सर।
उस टाइम जो नब्बे हज़ार लोगों ने तो हमारे जनरल अरोड़ा थे, जिनके अंडर सारा उधर उधर जनरल नियाज़ी थे, जो कि एक ही ग्रुप के थे।
जी।
जब पाकिस्तान वाले आज़ादी से पहले दोनों ने इकट्ठी ट्रेनिंग ली थी उस टाइम, और दोनों एक ही मतलब कि एक ही मतलब कि ग्रुप के थे।
अच्छा। जी।
तो और जब युद्ध हुआ तो दोनों आमने सामने थे और उस टाइम बहुत बड़ी जीत थी जब नब्बे हज़ार, ये वर्ल्ड की मानी हुई जीत मानी जाती है कि नब्बे हज़ार फौजियों ने सरेंडर किया था उस टाइम।
जी जी। बहुत बड़ी कामयाबी थी और हमेशा से भारत पाकिस्तान से हर युद्ध में जीतता आया है।
और इस तरह से हमारे जो जाबाज सैनिक हैं उनको एक बार हम नमन करते हैं, उनको बहुत बहुत हम आभार प्रकट करते हैं कि उनकी वजह से हम और आप लोग इस देश में सुरक्षित हैं। तो फिर आगे का क्या रास्ता रहा सर?
आगे उन्नीस सौ तिहत्तर में ये मैंने एयरफोर्स अपना टाइम पूरा करके तो मैंने उससे रिज़ाइन ले लिया था।
जी।
उसके बाद मैंने अपनी शादी की है और मेरी शादी चरणजीत कौर से हुई थी।
जी।
उन तीन लड़कियाँ हुई हैं मेरी और तीनों लड़कियाँ इस टाइम ब्याही हुई हैं। मिसिस की आज सत्रह साल हो गए डेथ हो चुकी है और मैं अकेला रहता हूँ। और मेरा एक ही एम है आज की डेट में कि समाज सेवा, अपने आप को मैंने टाइम जो पास करना है मैंने कुछ पॉजिटिवली सोच के करता हूँ, मैं नेगेटिवली नहीं सोचता कभी भी।
जी। तो दर्शकों देखा कि किस तरह से बचपन बचपन के बाद पाकिस्तान से शुरुआत हुई, बच पैदा हुए, उसके बाद आज़ादी जो हमारा देश पार्टीशन हुआ, फिर शिमला में आए, शिमला में इनका बचपन और जवानी साथ बीते। उसके बाद इन्होंने 18 साल की उम्र में एयरफोर्स ज्वाइन की। एयरफोर्स में भी इन्होंने दो लड़ाइयाँ अपने सामने देखी और उनमें भागीदारी ली। इसके बाद फिर धीरे धीरे आगे बढ़ते रहे, सफ़र आगे चलता रहा। तो सर आगे का सफ़र हम आपसे जानेंगे, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद फिर हम आपसे आपके आगे की ज़िंदगी के बारे में दर्शकों को रूबरू कराएंगे। स्वागत है आपका ब्रेक के बाद एक बार फिर, और हम बात कर रहे हैं, आज की मुलाकात कर रहे हैं श्री अमरजीत सिंह कलिंगा जी से, सिल्वर यंग जी से। तो सर आपको समाज सेवा आपने बहुत की है, और तो समाज सेवा की प्रेरणा आपको कहाँ से मिली?
समाज सेवा की प्रेरणा मुझे अपने माँ बाप से, माता पिता से उससे प्राप्त हुई और सहयोग मिला मुझे अपनी अर्धांगिनी से।
जी।
बहुत अच्छा सहयोग मिला, पूरी सपोर्ट की उन्होंने। और उसके बाद तो अनुशासन जो सीखा मैंने, अपनी जो लाइफ स्टाइल जो है ना, जो सिस्टम है लाइफ का, वो मैंने अपनी एयरफोर्स से बहुत कुछ सीखा। सिस्टम, जीवन जीना किसको कहते हैं, क्यों एयरफोर्स में हम थे तो उसमें हर टाइप का आदमी था, हर धर्म का आदमी था, तो उनके साथ रह के मैंने बहुत कुछ सीखा है।
जी। जी जी।
तो वहीं से सब कुछ प्राप्ति की है मैंने।
जी, बहुत अच्छा। आपने अपने जीवन का जो सिद्धांत एयरफोर्स से सीखा, एयरफोर्स वाकई में हमारे देश की एक ऐसा बल है, वैसे तो तीनों बल ही समान हैं हमारे लिए, लेकिन सभी में अल अलग अलग खूबियाँ होती हैं और वहाँ से एक चीज़ जो सीखने को मिलती है वो है अनुशासन, जीवन को कैसे जीना है, तो वो आपने प्रेरणा ली एयरफोर्स से। तो सर सामाजिक कार्य में और क्या क्या आपके अभी सामाजिक कार्य चल रहे हैं?
सामाजिक कार्य में मुझे थोड़ा सा लगाव बुज़ुर्गों से है। वैसे तो मेरी उम्र छिहत्तर साल की है, पर मैं देखता हूँ कि बहुत से बुज़ुर्ग जो है ना, वो खुश नहीं है।
जी।
उसका कारण ये है कि पेंशनर भी हैं, पेंशन भी अच्छी मिलती है, पर उनकी जेब में कुछ नहीं जाता। जिस दिन पेंशन आती है उसी दिन बच्चे उनकी पेंशन अपनी जेब में डाल देते हैं और उनको खर्च के लिए थोड़ा बहुत देते हैं।
जी।
वो उसके बाद वो भी डिपेंडेंट बच्चों के ऊपर ही है। अभी उनको पेंशन मिलती, सब कुछ कर सकते हैं, पर वो दबाव में बहुत हैं, वो अपने आप कुछ नहीं कर सकते। उनको देख के बाकी जिनको पेंशन नहीं मिलती वो बहुत मुश्किल से गुजारा कर रहे हैं। तो उनको देख के मैंने एक, हमने मतलब मैं अकेला तो नहीं हूँ, मेरे साथ और भी हैं, हमने एक सेवा शुरू की है। जो कैपेबल नहीं है बुज़ुर्ग अकेले रहते हैं, उनको हम महीने का राशन डलवा के देते हैं।
जी।
मेडिकल कैंप लगाते हैं बुज़ुर्गों के। आमतौर पे आजकल तो आम है जोड़ों का दर्द का, और जोड़ों के दर्द के लिए मैं एक तेल बनाता हूँ जो बहुत कारगर है, और बहुत से बुज़ुर्ग मुझे लेके जाते हैं और कईयों को मैं अपने आप पहुँचाता भी हूँ। और जो कुछ ऐसी कोई प्रॉब्लम होती है बुज़ुर्गों को, बहुत सी प्रॉब्लम होती है, उनको भी हम सॉल्व करने में सहयोग करते हैं।
सहयोग जी। तो सर एक बात हम आपसे जानना चाहते हैं कि जैसे आपकी पत्नी को गुजरे हुए सत्रह वर्ष हो गए, तो आप खुद एक बुजुर्ग हैं, अकेले रहते हैं, तो आपका खाना पीना कैसे होता है? क्या खुद बनाते हैं या कोई सपोर्ट आपको मिल रहा है?
ऐसा है, सत्रह साल हो गए अकेला रह रहा हूँ,
जी।
पर मैंने आज तक खाना अपने यहाँ नहीं बनाया। मेरा खाना लड़कियों के यहाँ से आता है।
अच्छा।
मेरी तीन लड़कियाँ हैं और उन्हीं के यहाँ से मेरी एक लड़की तो मेरे नज़दीक यहाँ पे रहती है, जो सुबह शाम का खाना बना के मुझे मेरे यहाँ पहुँचाती हैं, मेरे को साथ में रहती हैं।
जी जी।
तो खाने की तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है।
बाकी और सारा पूरा एक्चुअल में आज जो मैं अपना टाइम निकाल रहा हूँ ना, आगे भी जो बिल्कुल मेरे अंदर धैर्य भी सब कुछ अभी भी है, वो है मेरी लड़कियों के कारण। लड़कियों और दामादों का मुझे पूरा सहयोग है, हर टाइप का सहयोग है। अगर मेरे को किसी चीज़ की भी ज़रूरत है तो मुझे इनसे प्राप्ति हो जाती है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा है कि जब मेरी तीसरी लड़की हुई थी ना, तो उसके बाद मेरे कुछ रिश्तेदार पूछते थे, अमरजीत सिंह तुम्हारे कितने बच्चे हैं? मैं कहता था मेरी तीन लड़कियां हैं और तीन लड़के हैं।
हम्म।
अब वो कहते थे भी तीन लड़कियां तो दिखाई दे रही हैं, पर लड़के कहाँ हैं? मैं उनको कहता था मेरी तीन लड़कियां तो ये हैं और लड़के कहीं और पल रहे हैं, और मेरे ये तीन लड़के मेरे दामाद हैं जो कहीं उस टाइम और पल रहे थे और पल के आज मुझे वो पूरा सहयोग कर रहे हैं।
दर्शकों, कितना बड़ा इसमें एक आपको रहस्य छुपा हुआ है और ये बड़ी सीखने वाली बात है कि आज की डेट में, माफ़ कीजिएगा, बहुत सारे लोगों को उनके बच्चे, उनके लड़के खाना तक नहीं देते, बुजुर्गों के साथ अच्छा बर्ताव नहीं करते हैं, लेकिन बेटियां कितना सहयोग दे रही हैं। सत्रह साल हो गए बेटियों को खाना पहुंचाते हुए, दामाद इनकी सेवा में उपस्थित रहते हैं और बेटों से ज़्यादा, हालांकि वो भी बेटे हैं, किसी के तो बेटे हैं, लेकिन उन्होंने अपने माँ-बाप के साथ-साथ अपने ससुर यानी कि अपनी पत्नी के पिता की उसी तरह से सेवा की है और कर रहे हैं जैसे कि उनके अपने माता-पिता की वो करते हैं। तो ये संस्कारों की बात है कि आप किस तरह के संस्कार अपने बच्चों को दे रहे हैं और बच्चों का भी फर्ज बनता है कि वो अपने बुजुर्गों का किस तरह से ध्यान रखते हैं। ये हमें बहुत कुछ सीखने के लिए आपसे ये मिला है और ये बहुत अच्छी बात है।
ऐसा है कि एक मेरी लड़की जो बड़ी है वो तो ब्याही हुई शिमला में, एक है दिल्ली में और एक लड़की यहाँ पे है।
जी। जी। जी।
मेरा कांटेक्ट मतलब मेरा हालचाल रोज़ दामादों के टेलीफोन आता है मुझे, हालचाल पूछते हैं, कोई प्रॉब्लम है, ये है वो सब पूरी हेल्प करते हैं। और मैंने तो ये देखा है कि अब मैं अपने आप को बूढ़ा भी नहीं कहता, मैं तो अपने आप को सिल्वर यंग कहता हूँ, पर ऐसा है कि इस उम्र में जब लड़कियां बड़ी हो जाती हैं ना, बुढ़ापे में उनका रोल माँ के समान हो जाता है। अब वो मेरी माएँ हैं,
क्या बात है।
वो मेरा ख्याल जैसे माँ अपने बच्चों का रखती है ना, वैसे वो मेरा ख्याल रखती हैं।
मैं नमन करता हूँ,
ये मैं तो अपने आप को सौभाग्यपूर्ण मानता हूँ कि मेरी तीन लड़कियां हैं।
मैं नमन करता हूँ सर आपको।
मैं नमन करता हूँ आपके इस विचार को और उन उन बेटियों को जो इस रूप में माँ का रोल निभा रही हैं और इस तरह आज इनकी आत्मा ये आशीर्वाद के रूप में इस तरह से आप बोल रहे हैं कि आपकी बेटियां एक माँ की तरह हैं। हालांकि माँ की कोई उम्र नहीं होती, जो पालन करती है वो माँ है।
हम्म। माँ है।
तो माँ छोटी बच्ची हुई हो सकती है और बड़ी भी हो सकती है और माँ माँ भी हो सकती है। तो माँ के आगे तो संसार नतमस्तक है। तो नमन है ऐसी बेटियों को जो माँ का रोल निभाती हैं। बहुत बहुत नमन करता हूँ मैं। आप कुछ कह रहे थे सर, मैंने बीच में आपको इंटरप्ट किया था।
मैं यही कह रहा था कि माँ जो, वही आपने बोल दिया कि माँ की कोई उम्र नहीं होती, तो ये लफ्ज़ तो आपने बताई दी है।
जी जी
हाँ हाँ।
ठीक। कलिंगा जी, आपके बारे में जब हम अध्ययन कर रहे थे तो हमने देखा कि आपने बहुत सारी किताबें लिखी हैं और अलग-अलग विषय पे आप लिख रहे हैं, तो ये लिखने की प्रेरणा आपको कहाँ से मिली?
सोच तो बहुत पुरानी थी, इतना पढ़ा लिखा नहीं हूँ मैं, पर कुछ ना कुछ लिखना चाहता था कि जो कुछ मैंने आज तक समाज से प्राप्त किया है, जो मेरे अनुभव हैं, उनको कैसे आगे की आज की जनरेशन के ऊपर को आगे उनको दिए जाएं, उनको कैसे बताया जाए।
जी।
तो मुझे एक ही रास्ता दिखाई दिया कि लेखन के थ्रू ही हम आगे आगे आ, आने वाली जनरेशन को या आज जो हमारी जनरेशन है इनको हम अपने अनुभव पहुंचा सकते हैं। तो मैंने शुरू में तो लेख लिखने शुरू किए, मेरे नव भारत टाइम, पंजाब केसरी वगैरह में मेरे लेख भी आए हैं और कई मैगजीनों में मेरे लेख आए हैं और छोटी छोटी किताबें मैंने शुरू में दस बारह लिखी हैं।
जी।
पर उसके बाद कुछ ऐसा महसूस हुआ कि मैं कुछ ना कुछ बड़ी किताब भी लिख सकता हूँ।
जी।
तो मैंने एक अपनी पहली किताब जो लिखी है सीनियर सिटीज़न के ऊपर, वो लिखी है ज़िंदगी का आखिरी पड़ाव, जो कि काफ़ी सराही गई है। इसका विमोचन गोवा में ऑल इंडिया आइस्कॉन आइस्कॉन का जो ऑल इंडिया की senior citizen
senior citizen council है,
कॉन्फेडरेशन है, उनकी कॉन्फ्रेंस में उन्नीस सौ पंद्रह दो हज़ार पंद्रह में गोवा में उसका विमोचन हुआ था।
जी।
और उसके बाद 2018 में सिकंदराबाद में मुझे बुला के सम्मानित भी किया गया था उस किताब के ऊपर। और वो पहली किताब है। उसके बाद दूसरी किताब मैंने लिखी है सिखिज़म साडा अपना विरसा, जो सिखिज़म के ऊपर है और उसमें सिख सभ्यता के ऊपर कोशिश की है कि हर चीज़ मैंने सिख सभ्यता के ऊपर, उसके ऊपर लिखने की कोशिश की है। और एक किताब है सोच समझ और संभावना, जो कि आज आज की, आजकल की जनरेशन के लिए है कि ज़िंदगी में कभी भी कोई प्रॉब्लम आ जाए, आपको उस किताब में से उसका हल निकल जाएगा। आपको आपको कुछ ना कुछ ऐसी कोई ना कोई शब्द ऐसा मिल जाएगा जिससे आपकी लाइफ ही चेंज हो जाएगी।
बहुत बढ़िया बात है, आपने तीन मुख्य किताबें लिखी हैं। वैसे तो किताबें बहुत सारी लिखी हैं, पर जो हम तीन किताबों की आपने चर्चा की है कि एक है ज़िंदगी का आखिरी पड़ाव, जो बुज़ुर्गों के लिए है तो प्रेरणा देता ही देता है, लेकिन उस किताब को पढ़ने के बाद आपको पता चलेगा कि युवाओं के लिए उसमें बहुत कुछ है कि हमें आगे, युवा भी तो बुज़ुर्ग होगा, क्योंकि अभी जवान है लेकिन अगली उम्र में वो बुज़ुर्गों, बुज़ुर्ग की तरफ जाएगा। तो ज़िंदगी का आखिरी पड़ाव कैसा हो, क्या सावधानी रखनी चाहिए, किस तरह से हमें व्यवहार करना चाहिए, किस तरह से हमें अपने जीवन को, जीवन जीने की कला कैसी होनी चाहिए, तो ये इस किताब के माध्यम से आपने बताने की कोशिश किया। आपने दूसरी किताब के बारे में बताया, साडा अपना विरसा, सिखिज़म के ऊपर एक किताब है। सिखिज़म हमारे भारत की एक शान है, सम्मान है, उसके ऊपर आपने बहुत खूबसूरत उस किताब में आपने लिखा है। और एक किताब आपने लिखी है सोच समझ और संभावना, जो आपके बता रहे हैं कि उसमें पॉजिटिविटी है, उसमें संभावनाएं हैं कि हम अलग-अलग तरीके से जीवन को कैसे तोड़ मरोड़ करके जो हम चीज़ों को पेश करते हैं उसको कैसे जोड़ना है, यानी कि पॉजिटिविटी की तरफ कैसे ले जाना है। अलग-अलग सोच है, अलग-अलग समझ है सबकी, लेकिन संभावनाएं एक ही जगह कैसे आएंगी। तो सही विश्लेषण किया मैंने आपकी किताब का। तो हम दर्शकों को ये किताब दिखाना चाहेंगे कि किस तरह से ये तीनों किताबें हैं। आप पढ़िए इसको, ज़रूर पढ़िए एक बार तो। और ये किताब मंगवाने के लिए आप AMARJEET SINGH KALINGA जी से संपर्क कर सकते हैं, हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा नंबर भी आपको स्क्रीन पर मिल जाएगा। कार्यक्रम आप देख रहे हैं तो हम इस किताब को कहेंगे कि आप तो सर ये तो रही आपके लेखन की बात। और अब आपसे जो हमारा मन है मेरा पूछने का कि आप इस उम्र में 76 यानी 76 साल की उम्र में अपने आप को सिल्वर यंग कहते हैं, उसका राज क्या है?
इसका राज ये है सिल्वर और ये है यंग।
क्या बात है।
मैं ये मैं उसे जो भी मेरे को कहता है कि आपकी सफ़ेद दाढ़ी, मैं तो मैं तो सफ़ेद डाई की है, ये सफ़ेद डाई है, दिल से तो यंग हूँ मैं, और कुदरती डाई है।
कुदरती डाई है ये।
और इसमें ऐसा है कि बचपन में मेरे को दौड़ने का बहुत शौक था, मैं बचपन से दौड़ दौड़ लगाता रहा हूँ। स्कूल के जो और स्टेट के जो टूर्नामेंट वगैरह होते थे तो उसमें भी जाता था मैं, वो दौड़ के लिए ही जाता था मैं, धावक था। उसके बाद वो आदत पड़ी हुई है, तो एयरफोर्स में था तो वहाँ भी एक्टिव रहना पड़ता है, तो वहाँ भी एक्टिव के लिए तो सबसे पहले पैदल चलना और दौड़, ये दो चीज़ें तो हैं ही हैं। और मैं इन दोनों चीज़ों में अपने आप को सक्षम समझता हूँ। मैं, मेरे को पैदल चलने में मेरे को थकावट नहीं होती, जितना मर्ज़ी चल लूँ। और कई बार तो ऐसा होता है मैं घर से निकलता हूँ, उस दिन ऐसा हुआ कि मैंने नोएडा में अपनी सिस्टर के यहाँ जाना था, जो यहाँ से 22 किलोमीटर है। मैं सुबह आठ बजे घर से निकला, तो घर से निकला दो पाँच दस मिनट नीचे खड़ा हुआ, कोई बैटरी का रिक्शा आता दिखाई नहीं दिया, मैं पैदल ही चल दिया। और पैदल चलते चलते ग्यारह बज के बीस मिनट में मैं नोएडा में अपनी सिस्टर के घर पहुंच गया। तो मुझे पैदल चलने में कोई थकावट नहीं, कोई महसूस नहीं होता कि मैं इतना पैदल चल गया हूँ। दौड़ने में मैं अभी भी अब बुज़ुर्गों की रेस वगैरह होती है उसमें भाग लेता हूँ, मैंने उसमें मेडल लिए हैं, ट्रॉफियाँ मिली हैं मुझे अभी भी पिछले साल, दो साल पहले भी। तो इसलिए मैं अपने आप को सिल्वर यंग कहता हूँ। और आज की टाइम में भी मेरा रूटीन बिल्कुल नॉर्मल है। सुबह उठना एग्जैक्ट टाइम पे उठता हूँ।
जी।
मैं दूध वाली चाय नहीं पीता, ना मैं घर में दूध लाता हूँ, मैं कावा पीता हूँ। और कावा भी मेरा अलग अलग टाइप का होता है। सुबह का कावा अलग है, शाम का कावा अलग है, दिन का कावा अलग है। उसके सब उसके मतलब कि जैसे पेट खराब है उसका अलग है, गला है उसका अलग है, हाजमे का अलग है। इस हिसाब से मैं अपने कावा बनाता हूँ। और मेरे पास बहुत से बुजुर्ग आके पीते भी हैं।
बहुत अच्छी आपने मोटी मोटिवेशनल हमें स्पीच दी। हमारे दर्शकों को, जवानों को ये बता दिया कि आज जब एक छिहत्तर साल के बुजुर्ग 20 से 25 किलोमीटर पैदल चल सकते हैं तो हम थोड़ी थोड़ी दूर के लिए रिक्शा, मयूरी ये सब देखते हैं, हमें कोई साधन मिल जाए। दो चार किलोमीटर पैदल चलने की अगर किसी से बात कर दो आज की डेट में तो वो उसके अंदर नेगेटिविटी होनी शुरू हो जाती है कि कैसे होगा, कैसे चलूँगा। तो ये आपसे प्रेरणा लेकर के लोग पैदल चलें तो स्वास्थ्य स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और आपको जाम से भी बचे रहेंगे, जल्दी पहुंचेंगे और ये आगे जाम की जो समस्या है ये बहुत गंभीर होने वाली है। तो दर्शकों जी।
अभी अभी एक और कि अभी इससे कोरोना से पहले मैं जो मैं हम पहुँचाते थे खाना बुज़ुर्गों को, टिफ़िन, रात का टिफ़िन वो पहुँचाता था।
जी। जी जी।
तो एक एक दिन में ढाई ढाई सौ सीढ़ी चढ़ी है मैंने।
को कईयों के घर में जाना पड़ता था खाना लेने के लिए। खाना तो मैं बनवाता नहीं था, कहीं से बनाता नहीं था। जो घरों में हमारे पुराने टाइम में गुरुद्वारों में हमारे ग्रंथी घरों में आते थे और वो घर से खाना लेके लंगर के लिए वो प्रसादे और दाल सब्जी वगैरह जो होती थी घर में बनी, वो लेके जाते थे। मैंने वो ही रास्ता अपना के बुज़ुर्गों के लिए रात का टिफ़िन शुरू किया था और घरों से ही जो घर में खाना बनता था फैमिली के लिए, उस वही खाना लेके और आगे मैं बुज़ुर्गों को आगे जाके रात को उनको घरों में जाके दे के आता था। तो उसमें सीढ़ियाँ चढ़नी भी पड़ती थी। किसी का घर चौथी मंजिल पे है, वहाँ से लेके आ रहा हूँ और चौथी मंजिल पे जाके दे के आ रहा हूँ। ढाई ढाई तीन सौ तीन सौ सीढ़ी मैंने एक एक दिन में चढ़ी है और मुझे थकावट नहीं पैदा हुई, कोई महसूस नहीं हुई। और उसके बाद तो कोरोना शुरू हो गया तो वो खाना बंद करना पड़ा और अब ये ये जो महीने का हम राशन जो है ना उनको पहुँचा रहे हैं।
एक कहा जी, एक कहावत कही है कि पुराने चावल फाड़ होते हैं, तो आप पुराने चावल हैं और ज़्यादा जान है। तो दर्शकों, आपने देखा कि AMARJEET SINGH KALINGA silver young, और इनके बारे में पूरी आपने जानकारी ली, पूरे जीवन चरित्र को देखा, किस तरह से इन्होंने सामाजिक कार्य, एयरफोर्स ज्वाइन किया, सामाजिक कार्य किए, किताब लिखते हैं, लेखन कार्य करते हैं और बुजुर्गों का बहुत ध्यान रखते हैं। तो सर, आप हमारे दर्शकों के लिए क्या मैसेज देना चाहते हैं?
ऐसा है कि मैं आजकल की जनरेशन के ऊपर को तो ये कहना चाहता हूँ, आजकल का खाना बिल्कुल अलग टाइप का हो गया। हमारे टाइम जो खाना पीना होता था वो अलग टाइप का था, अब तो बिल्कुल चेंज आ गया। अब लोग बच्चों को कुछ और चीज़ें पसंद आती हैं। मैं तो एक ही चीज़ कहूँगा, जो चीज़ पसंद आती है उसको खाओ, पर उसकी आदत मत बनाओ। आदत अपने खाने की ही होनी चाहिए, घर का सादा खाना, बाकी जो पसंद है खाओ, कोई बुरा नहीं है। हर देश में खाया जाता है, बाहर सब देशों का खाना आ रहा है यहाँ पे। कोई इटली का पिज़्ज़ा आ रहा है, चाइना का ये चाउमीन वगैरह वगैरह, मोमोज वगैरह आ रहा है, सब खाते हैं, तो आप भी खाओ टेस्ट के हिसाब से, लिमिट में, ज़्यादा नहीं। आदत मत बनाओ, क्यों ये आदत आपको आगे नुकसान पहुंचा सकती है। और बुज़ुर्गों के लिए, अपने हम साथियों के लिए मैं तो यही कहूँगा कि जितना भी हो सके एडजस्ट करो, पॉजिटिवली सोचो और पॉजिटिवली ही काम करो। आप अपना टाइम जो है सकारात्मक चीज़ों पे बरतो, आप उतना अपना चीज़ करो जो अच्छे कामों के लिए हो, तो आपको कभी भी अपसेट कभी दुख महसूस नहीं होंगे आपको।
आप ये महसूस नहीं करेंगे कि मैं थक गया हूँ, ये है वो है। आज सकारात्मक चलो, आप पॉजिटिवली चलो, जो काम करो पॉजिटिवली चलो।
जी।
आप अपनी फैमिली के साथ सकारात्मक, जैसी आपकी फैमिली की पोजीशन है, जैसी हालात हैं, उस हिसाब से एडजस्ट करो अपने आप को, बस जीवन बहुत अच्छा निकलेगा। आप भी सिल्वर यंग बन जाओगे।
जी सर, तो बहुत बहुत शुक्रिया सर, आभार आपका कि आप हमारे चैनल पर आए, आपने हमारे कार्यक्रम की शोभा बढ़ाई, हमारे दर्शकों को इतना सारा ज्ञान दिया, इतना सारा आपने मोटिवे मोटिवेट किया सबको, तो आपका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। तो दर्शकों, ये थे हमारे बीच अमरजीत सिंह कलिंगा सिल्वर यंग, जो कि एक बहुत मशहूर writer हैं, लेखक हैं और समाज सेवक हैं। इन्होंने अपने जीवन की का जो मोटिवेशनल चीज़ें बताई, उनसे हमें बहुत प्रेरणा मिली। ऐसे ही हम आपसे मिलवाते रहेंगे, अलग-अलग हस्तियों से रूबरू कराते रहेंगे। देखते रहिए आप हमारा ये कार्यक्रम धरती से शिखर तक। और यदि आप इस कार्यक्रम से जुड़ना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ आप जानकारी रखते हैं, आप किसी फील्ड से हैं, तो आप हमारे नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।